Hello friends, welcome to TheStolenNotes. Last video में हमने रेगुलेशन ऑफ सर्टिफाइंग अथॉरिटी के अंदर लाइसेंस से रिलेटेड सेक्शंस को पढ़ा था। आज के वीडियो में हम उस चैप्टर में फर्दर प्रोसीड करेंगे। So let's get started. Now section 27 है पावर टू डेलीगेट, यानी कंट्रोलर अपने बिहाफ पे डिप्टी कंट्रोलर, असिस्टेंट कंट्रोलर या अदर ऑफिसर्स को काम करने के लिए डेलीगेट कर सकता है, लेकिन ये डेलीगेशन रिटर्न में होना चाहिए। सेक्शन 28 है पावर टू इन्वेस्टिगेट कॉन्ट्रावेंशंस। इसमें कॉन्ट्रावेंशन का मतलब है किसी के अगेंस्ट जाना या किसी रूल या रेगुलेशन को फॉलो नहीं करना। तो सेक्शन 28 बोलता है कि अगर कोई एक्ट के रूल्स एंड रेगुलेशन के अगेंस्ट जा रहा है या उसको फॉलो नहीं कर रहा है तो कंट्रोलर को ये अथॉरिटी है कि उसके अगेंस्ट वो इन्वेस्टिगेशन या जांच करवा सके। अब कंट्रोलर को ये जो इन्वेस्टिगेशन की पावर मिली है वो पावर बिल्कुल वैसी है जो एक इनकम टैक्स अथॉरिटी को मिलती है अंडर इनकम टैक्स एक्ट 1961। अब कंट्रोलर को या उसने अपने बिहाफ पे जिस भी ऑफिसर को डेलीगेट किया है पावर, उसको इन्वेस्टिगेशन की पावर तो मिल गई, तो अब वो क्या-क्या इन्वेस्टिगेट कर सकता है ये है आपका सेक्शन नंबर 29 में, यानी access to computers and data. यानी कंट्रोलर या उसके बिहाफ पे किसी ऑफिसर को अगर ऐसा लगता है कि किसी ने रूल्स एंड रेगुलेशन को वॉयलेट किया है या उसका उल्लंघन किया है, तो इस बात की जांच करने के लिए वो किसी भी कंप्यूटर सिस्टम या सिस्टम के मटेरियल की जांच कर सकता है। इसके अलावा कंट्रोलर या उसके बिहाफ पे ऑथोराइज्ड कोई भी ऑफिसर वहाँ के किसी पर्सन इंचार्ज को डायरेक्ट कर सकता है या उसकी हेल्प ले सकता है उस कंप्यूटर सिस्टम के डेटा से रिलेटेड। नाउ सेक्शन 30 है certifying authority to follow certain procedures, यानी सर्टिफाइंग अथॉरिटी को क्या-क्या प्रोसीजर्स फॉलो करना पड़ेगा। तो इस सेक्शन की बात हमने पिछले वीडियो में की थी जब हम suspension of licence of certifying authority पढ़ रहे थे कि सर्टिफाइंग अथॉरिटी कुछ प्रोसीजर्स हैं या कुछ प्रोटोकॉल्स हैं जो अगर वो फॉलो नहीं करेगा तो उसका लाइसेंस कैंसिल कर दिया जाएगा। तो वही प्रोसीजर्स आज हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो उनमें पहला ये है कि सर्टिफाइंग अथॉरिटी सिर्फ उन्हीं हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर का यूज़ कर सकता है जो सिक्योर है या जिसका मिसयूज़ नहीं हो सकता। दूसरा है सर्टिफाइंग अथॉरिटी सब्सक्राइबर को जो भी सर्विसेज प्रोवाइड करेगा वो रिलायबल होना चाहिए, यानी वो सब्सक्राइबर के ट्रस्ट को नहीं तोड़ेगा। तीसरा है वो जो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर सर्टिफिकेट इशू कर रहा है उसकी सीक्रेसी और प्राइवेसी को मेंटेन करेगा। अब IT अमेंडमेंट एक्ट 2008 के अंदर इस तीसरे पॉइंट में दो अमेंडमेंट्स और किए गए हैं। पहला ये है कि इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर सर्टिफिकेट का रिपोजिटरी सर्टिफाइंग अथॉरिटी होगा इसके पहले IT amendment act के अंडर सेक्शन 20 को हटा दिया गया था, जिसमें कंट्रोलर को रिपोजिटरी माना था, लेकिन अमेंडमेंट के बाद सर्टिफाइंग अथॉरिटी को रिपोजिटरी ट्रीट कर रहे हैं। दूसरा अमेंडमेंट ये है कि इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर सर्टिफिकेट इशू करने के प्रैक्टिसेस को या सर्टिफिकेट इशू करने का स्टेटस क्या है, ये भी सर्टिफाइंग अथॉरिटी पब्लिश करेगा। नाउ सेक्शन 31 है certifying authority to ensure compliance of the act. तो इस एक्ट के अंदर सर्टिफाइंग अथॉरिटी ये इंश्योर करेगा कि उसके अंडर जो भी लोग अपॉइंट हुए हैं वो सब एक्ट के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो कर रहे हैं। नाउ सेक्शन 32 है डिस्प्ले ऑफ लाइसेंस, यानी कंट्रोलर से जो सर्टिफाइंग अथॉरिटी को लाइसेंस मिला है वो लाइसेंस सर्टिफाइंग अथॉरिटी अपने प्लेस ऑफ बिजनेस पे कहीं ऐसे जगह डिस्प्ले करेगा या ऐसी जगह रखेगा जहाँ पे वो साफ-साफ दिखेगा। नाउ सेक्शन 33 है सरेंडर ऑफ लाइसेंस। तो जब कंट्रोलर ने सर्टिफाइंग अथॉरिटी के लाइसेंस को कैंसिल कर दिया है तो अब सर्टिफाइंग अथॉरिटी को वो लाइसेंस रखने का कोई हक नहीं है, तो सर्टिफाइंग अथॉरिटी वो उस लाइसेंस को कंट्रोलर के पास ले जाके सरेंडर कर देगा। पर मान लीजिए सर्टिफाइंग अथॉरिटी ने लाइसेंस सस्पेंड या कैंसिल हो जाने के बावजूद अगर कंट्रोलर को वो लाइसेंस सरेंडर नहीं किया है तो उसकी कोई सज़ा होनी चाहिए, तो वो सज़ा होगी छः महीने की जेल या दस हज़ार रुपये तक का फ़ाइन। तो इस पेनल्टी में एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है या तो सिक्स मंथ की जेल हो सकती है या आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ का फ़ाइन भरना पड़ सकता है, और या तो दोनों ही पेनल्टी आपको देनी पड़ेगी। नाउ चैप्टर का लास्ट सेक्शन है डिस्क्लोजर, यानी सर्टिफाइंग अथॉरिटी को क्या-क्या डिस्क्लोज करना पड़ेगा। सबसे पहले सर्टिफाइंग अथॉरिटी को अपना खुद का इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर सर्टिफिकेट जो उसे डिजिटल सिग्नेचर के लिए मिला है उसे डिस्क्लोज करना पड़ेगा। दूसरा है सर्टिफिकेशन प्रैक्टिस स्टेटमेंट। तीसरा है अगर सर्टिफाइंग अथॉरिटी का लाइसेंस कैंसिल या सस्पेंड हुआ है तो इस चीज़ की नोटिस भी उसे डिस्क्लोज करनी पड़ेगी। इसके अलावा वो सारी जानकारी डिस्क्लोज करनी पड़ेगी जो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर सर्टिफिकेट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट है। नाउ सेक्शन 32 के सब सेक्शन 2 में बोलता है कि अगर सर्टिफाइंग अथॉरिटी को ऐसा लगता है कि कंप्यूटर सिस्टम में या तो कोई प्रॉब्लम आ गई है या इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर सर्टिफिकेट जिस कंडीशन में इशू हुआ है उसे अगर कुछ इफ़ेक्ट कर रहा है तो वो दो काम करेगा। पहला ये है जिसे भी वो चीज़ इफ़ेक्ट कर रही है उसे नोटिफाई करेगा, और दूसरा उस इशू को किस तरह रिजॉल्व करना है वो भी अपने सर्टिफिकेशन प्रैक्टिस स्टेटमेंट में लिखेगा। तो ये था हमारा chapter number six. Next chapter हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Till then take care and bye bye.